हेलो बच्चों बच्चों स्वागत है आपका आज के हमारे नए video में। तो सबसे पहले तो क्लास 11th के सभी बच्चे जो हमारी वीडियो से रेगुलरली पढ़ रहे हैं, I hope आपको हमारी ये प्लेलिस्ट से सारा रिवीजन बहुत अच्छे से हो रहा होगा। और अगर आपको कोई भी चैप्टर डिटेल में पढ़ना है बच्चों, तो आप हमारी डिटेल्ड प्लेलिस्ट को फॉलो करना, जिसमें हर चैप्टर को बिल्कुल बारीकी से ईच एंड एवरीथिंग पढ़ाई गई है। और हमारी वीडियोज़ अगर आपको पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना, कोई कंजूसी मत करना और अपने दोस्तों के ग्रुप्स में ज़रूर इसको शेयर करना। सर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों? आज के इस क्विक रिकैप के अंदर मैं आपको पूरा का पूरा डिमांड का जो हमारा चैप्टर है, जो एग्ज़ाम में भी चार से छः नंबर का श्योर शॉट आता है, उसका रिवीजन करवाऊंगा। बस आप ध्यानपूर्वक स्क्रीन पर सुन देखते रहना और मेरी बातों को सुनते रहना। और कोई भी चीज़ अगर आपको लगती है कि नहीं समझ आई या डिटेल में समझनी है तो मेन video से उसको जाकर ज़रूर आज ही समझ लेना। चलो तो बच्चों, सबसे पहले हम डिमांड के बारे में देखते हैं कि डिमांड के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि भाई डिमांड क्या है। तो हम इस चैप्टर में अपने आप को एक कंज्यूमर मानते हैं। कंज्यूमर कौन होता है? जो कोई भी सामान खरीदना चाहता है। तो क्या सर हम जो भी खरीदना चाहते हैं क्या हम उसको डिमांड कह दें? नहीं, क्योंकि आप हो सकता है खरीदना चाहते हो फरारी गाड़ी, यानी कि वो आपकी डिज़ायर है, लेकिन जब तक वो डिज़ायर के पीछे आपके पास परचेजिंग पावर ना हो, हम उसको डिमांड नहीं मानते। तो सिंपल भाषा में डिमांड का मतलब हो गया desire backed by purchasing power. बाकी इसकी परिभाषा अगर पूछ ले क्वेश्चन तो हम कह देंगे डिमांड का मतलब है quantity of a commodity which the consumer is willing to buy at a given price during a particular period of time. It is also known as desire backed by purchasing power. तो ये है सिंपल डिमांड। अब इसमें बच्चों जो हमारा पहला मेन टॉपिक आता है वो ये कि डिमांड को कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे। तो बस आप बड़े ध्यान से मुझे देखते रहना। डिमांड को बच्चों मेनली पांच फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। अब कौन-कौन से? पहला फैक्टर होता है प्राइस ऑफ द कमोडिटी, यानी कि आप जो भी कमोडिटी खरीदना चाहते हो सबसे पहले आप उसका प्राइस देखोगे, यानी कि प्राइस अगर बढ़ रहा होगा तो शायद आप अपनी डिमांड कम कर दो, प्राइस अगर कम हो रहा होगा तो शायद आप अपनी डिमांड को बढ़ा दो। तो प्राइस और डिमांड का इसीलिए कहा जाता है एक इनवर्स रिलेशन है, जो यहाँ पर आपको पॉइंट वन में लिखवाया था। तो सिंपल सी बात हो गई, पहला फैक्टर जो प्राइस को अफेक्ट करता है वो है प्राइस ऑफ द कमोडिटी, मतलब पहला फैक्टर जो डिमांड को अफेक्ट करता है वो है प्राइस ऑफ द कमोडिटी. दूसरा फैक्टर बच्चों इंपॉर्टेंट है, दूसरा फैक्टर होता है प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड। अब रिलेटेड गुड्स किसे कहते हैं? दो तरह के रिलेटेड गुड्स होते हैं बच्चों, एक होता है सब्सटीट्यूट गुड, एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड।
तो जब भी हम किसी प्रोडक्ट की डिमांड की बात करते हैं तो हम उसके सबसे पहले सब्सटीट्यूट गुड को भी देखते हैं। जैसे लेट से फॉर एन एग्जांपल टी और कॉफ़ी। अब अगर मान लो टी का प्राइस बढ़ गया, चाय महँगी हो गई, तो देखो हम क्या सोचेंगे, हम सोचेंगे अच्छा चाय महँगी हो गई तो एक काम करते हैं अब हम कॉफ़ी पी लेते हैं, क्योंकि हमारे लिए टी और कॉफ़ी में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, हमारे लिए टी और कॉफ़ी सब्सटीट्यूट गुड्स हैं। तो इससे होगा क्या कि अगर टी का प्राइस बढ़ा तो लोग धीरे धीरे कॉफ़ी की तरफ शिफ्ट हो जाएँगे, तो टी का प्राइस बढ़ने की वजह से कॉफ़ी की डिमांड बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब सब्सटीट्यूट गुड्स के अंदर हम कहते हैं कि डायरेक्ट रिलेशन है। दोबारा समझना, डायरेक्ट रिलेशन है क्योंकि टी का प्राइस बढ़ने की वजह से कॉफ़ी की भी डिमांड बढ़ गई, तो डायरेक्ट रिलेशन हो गया, दोनों सेम जगह जा रहे हैं। दूसरे होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। हम कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के प्राइसेस भी चेक करते हैं। लेट से मुझे गाड़ी खरीदनी है और मुझे पता चला अरे पेट्रोल के प्राइसेस तो बहुत बढ़ गए, पेट्रोल बहुत महँगा हो गया, तो ये सुनते ही मैं गाड़ी की डिमांड कम कर दूँगा, मैं कहूँगा यार छोड़ो गाड़ी। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड का प्राइस देखो कैसे इफेक्ट करता है, उसका क्या रिलेशन है कि जैसे ही पेट्रोल का प्राइस बढ़ा तो कार की डिमांड कम हो गई, इसका मतलब होता है इनवर्स रिलेशन। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के प्राइस के साथ हमारा इनवर्स रिलेशन है डिमांड का। फिर तीसरा फैक्टर होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग, जिसको बोलते हैं इनकम ऑफ द कंज्यूमर। क्योंकि भाई देखो कंज्यूमर अपनी इनकम के हिसाब से ही प्रोडक्ट की डिमांड करता है। अब इसमें हम मेनली दो तरह के प्रोडक्ट्स को कवर करते हैं, गुड्स को कवर करते हैं। एक तो होते हैं नॉर्मल गुड। नॉर्मल गुड का बिहेवियर ऐसा होता है कि अगर आपकी इनकम बढ़ेगी तो आप उसको ज़्यादा खरीदोगे, तो इसके साथ तो है पॉजिटिव इनकम रिलेशन इफेक्ट। लेकिन दूसरे होते हैं इंफीरियर गुड्स, जो चीप क्वालिटी के गुड्स होते हैं। तो जब हमारी इनकम बढ़ती है तो हम चीप क्वालिटी के गुड्स कम खरीदते हैं, इंफीरियर गुड्स कम खरीदते हैं। तो इंफीरियर गुड्स के साथ इसका होता है नेगेटिव इनकम इफेक्ट या इनवर्स रिलेशन। तीसरे भी कहते हैं हम नेसेसिटी गुड्स, जो हम आगे भी एक्सेप्शन में पढ़ते हैं, जिसमें बेसिकली इनकम के बढ़ने या घटने से डिमांड चेंज नहीं होती। तो ये हो गए तीन फैक्टर्स। चौथा और पांचवा फैक्टर बहुत ही सिंपल है, जिनको हम कहते हैं चौथे को टेस्ट एंड प्रेफरेंस। टेस्ट अच्छा होगा तो आप ज़्यादा खरीदोगे, टेस्ट खराब लगेगा तो कम खरीदोगे। और पांचवें हैं अदर फैक्टर्स, यानी कि फैशन एटसेट्रा। कोई चीज़ फैशन में होगी तो आप ज़्यादा खरीदोगे, कोई चीज़ आउट ऑफ फैशन होगी तो नहीं खरीदोगे। तो पाँच फैक्टर्स हो गए। एक बार जल्दी से रिपीट करो, देखो यहाँ सिंबल बने हुए हैं P X P R Y T O. तो इसी को हम डिमांड फंक्शन भी कह सकते हैं अगर हम इसको एक मैथमेटिकल फंक्शन के रूप में लिख दें कि demand of a product is function of P X P R Y T O. तो ये होता है डिमांड फंक्शन। अब हम प्राइस और डिमांड की जब बात करते हैं तो हम इसको एक टैबुलर प्रेजेंटेशन में रिलेशन शो कर सकते हैं कि प्राइस देखो कम हो रहा है 5 4 3 2 1 और क्वांटिटी बढ़ रही है। तो इस टैबुलर प्रेजेंटेशन को कहते हैं डिमांड शेड्यूल।
और सेम चीज़ हम प्राइस और डिमांड की जब एक लॉ का रूप देकर कहते हैं तो इसको कहते हैं law of demand. Law of demand का मतलब है कि प्राइस के बढ़ने पर क्वांटिटी कम होगी और प्राइस के कम होने पर क्वांटिटी बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब इन्वर्स रिलेशन है प्राइस और क्वांटिटी का। लेकिन हाँ, इसमें हम चार अजम्पशंस ये मान के चलते हैं कि price of related good change नहीं होगा, इनकम चेंज नहीं होगी, टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज नहीं होंगे और अदर फैक्टर्स चेंज नहीं होंगे। तो जब ये अजम्पशंस हम मान के चलते हैं कि वो चेंज नहीं होंगे, इसी को कहा जाता है ceteris paribus. Right top corner में देखना लिखवाया था, क्या बोलते हैं? सेटरस पेरिबस। तो इस video में यही कमेंट कर दो, इसी बहाने याद भी हो जाएगा और पता भी चल जाएगा कि आपने video ये सुनी देखी कि नहीं। क्या टाइप करोगे? सेटरस पेरिबस, ठीक है, कर देना। अच्छा, डिमांड कर्व क्या होता है? डिमांड कर्व तो बेसिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है हमारे प्राइस और क्वांटिटी का। तो अगर डिमांड कर्व बनाना होगा तो हम एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व ऐसा बना देंगे। अब इसमें एक बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक होता है जिसका नाम है exception of law of demand. ये भी आप सुन लो ध्यान से, इसमें क्या बताया था। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो लॉ ऑफ डिमांड को फॉलो नहीं करती, जैसे गिफन गुड्स। अब ये सर रॉबर्ट गिफन ने एक थ्योरी दी थी, स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे। उन्होंने अब एक कई साल पहले एक चीज़ ऑब्जर्व करी कि उनके देश में मीट और ब्रेड दोनों बन रहे हैं। मीट तो बहुत महँगा होता था, ब्रेड बहुत सस्ती होती थी, गरीब लोग ब्रेड खाते थे आमतौर पे। लेकिन जब ब्रेड के दाम बढ़ भी रहे थे तब भी लोग ब्रेड की डिमांड ज़्यादा कर रहे थे। तो सर रॉबर्ट गिफन को लगा भाई ये तो लॉ ऑफ डिमांड नहीं फॉलो कर रहा। तब से इस तरह के बिहेवियर को नाम दे दिया गिफन गुड्स। तो ये लॉ ऑफ डिमांड को फॉलो नहीं करते। दूसरे, कॉन्स्पिक्यूअस गुड्स, वेबलेन गुड्स या स्नॉब गुड्स, जो सोशल स्टेटस सिंबल के लिए लोग खरीदते हैं, यानी कि वहाँ पर तो उल्टा सोचते हैं कि अगर ये और महँगा होगा तो शायद हमारा स्टेटस सिंबल और बेहतर होगा, तब हम इसको और ज़्यादा खरीदेंगे। तो ये भी लॉ ऑफ डिमांड को फॉलो नहीं करते हैं। तीसरे, नेसेसिटी गुड्स, जो मैंने पहले भी बताया कि भाई आपको अगर सॉल्ट कंज्यूम करना है तो वो तो आप करोगे, जितना करना है उतना करोगे, इनकम बढ़ गई तो ये तो नहीं ज़्यादा करोगे या प्राइस कम हो गया तो कम करोगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो ये लॉ ऑफ डिमांड को फॉलो नहीं करते हैं। इसी तरह इमरजेंसी गुड्स लाइक मेडिसिन, अब आपको गुड्स खरीदना है तो प्राइस बढ़ गया या कम हो गया तो आप फिर भी मेडिसिन लोगे और जितनी लेनी है उतनी ही लोगे, तो ये लॉ ऑफ डिमांड फॉलो नहीं करते हैं। इसी तरह पांचवा बड़ा अच्छा पॉइंट, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। अब कई बार क्या होता है कि हमें लगता है कि इसके प्रोडक्ट के प्राइस फ्यूचर में बढ़ेंगे, तो आज बढ़ते हुए थोड़े दामों पर भी हम और ज़्यादा खरीदते हैं क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में तो और महँगा हो जाएगा, तो हम इसका मतलब लॉ ऑफ डिमांड फॉलो नहीं करते हैं। तो ये पाँच एक्सेप्शंस हैं जो आपको लिखने हैं अगर क्वेश्चन पूछे कि लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शंस क्या हैं।
अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों यहाँ पर यह भी आता है कि why does law of demand operate, या लॉ ऑफ डिमांड क्यों ऑपरेट होता है, या प्राइस का और क्वांटिटी का इन्वर्स रिलेशन क्यों है, या कंज्यूमर ज़्यादा गुड्स क्यों खरीदता है कम प्राइस पर, मतलब कुछ भी इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आप इसमें तीन मेन पॉइंट जरूर मेंशन करना। एक तो है law of diminishing marginal utility. Alfred Marshall ने कहा कि जब किसी भी प्रोडक्ट को हम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो उससे यूटिलिटी हमें कम मिलती है, तो कम यूटिलिटी की वजह से हम कम प्राइस पे करेंगे। तो एक इन्वर्स रिलेशन क्रिएट हो गया कि क्वांटिटी ज़्यादा कंज्यूम करना चाहते हो तो प्राइस को कम करना पड़ेगा। तो ये हो गया पहला रीज़न। दूसरा है इनकम इफेक्ट। इनकम इफेक्ट में जे आर हिक्स भाई ने कहा कि अगर किसी कंज्यूमर की इनकम बढ़ती है तो हम ये मानते हैं, अगर किसी प्रोडक्ट का सॉरी प्राइस मान लो कम होता है, सस्ता हो गया, मान लो एप्पल दस रुपये से आठ रुपये हो गया, तो इसका मतलब आपकी रियल इनकम बढ़ गई, आपकी परचेजिंग पावर बढ़ गई, और अब आप परचेजिंग पावर बढ़ने की वजह से ज़्यादा एप्पल खरीद लोगे, तो प्राइस कम होते ही आपकी क्वांटिटी बढ़ गई, तो ये बन गया इनवर्स रिलेशन। तीसरा सब्सटीट्यूशन इफेक्ट, ये भी जे आर हिक्स ने बोला कि मान लो टी का प्राइस बढ़ गया, वही एग्जाम्पल, तो लोग क्या सोचेंगे, अरे यार टी तो महँगी हो गई, तो अब हम कॉफ़ी पीते हैं, तो वो कॉफ़ी की डिमांड बढ़ा देंगे। तो टी का प्राइस बढ़ते ही ऑटोमेटिकली ये मतलब हो गया कि टी की डिमांड कम हो गई क्योंकि लोग कॉफ़ी ज़्यादा पी रहे हैं, तो ये हो गया सब्सटीट्यूशन इफेक्ट। तो मेन यही तीन रीज़न लिखना अगर आपसे वो पूछता है तो। बाकी चौथा रीज़न भी है, वो थोड़ा कम अच्छा है, नंबर ऑफ कंज्यूमर, कि अगर किसी चीज़ के प्राइस कम होते हैं तो उसके कंज्यूमर्स बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से डिमांड बढ़ जाती है। लेकिन पहले मेन तीन पॉइंट्स लिखना। फिर इसमें वन नंबर का एक क्वेश्चन भी आपको करवाया था। क्वेश्चन अगर कहे इनकम इफेक्ट और सब्सटीट्यूशन इफेक्ट को जोड़कर क्या मिलता है, तो हम कहेंगे प्राइस इफेक्ट। वन नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, यहां तक ओके कहानी। चलो अब देखो बच्चों, इसमें एक और टॉपिक जो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट है, वो हमने पढ़ा था कि डिमांड को पांच फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे थे। कौन कौन से? Price, P R, Y, T, O. लेकिन जब डिमांड प्राइस की वजह से चेंज होती है तो हम कहते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड। लेकिन अगर डिमांड अदर फैक्टर्स की वजह से चेंज होती है तो हम कहते हैं चेंज इन डिमांड। और इन दोनों के ही दो टाइप्स होते हैं, चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड होते हैं दो टाइप के, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन, जबकि चेंज इन डिमांड होते हैं दो टाइप्स के, इंक्रीज और डिक्रीज, जिनके मैं डायग्राम अभी आपको दिखाऊंगा। लेकिन पहले इनकी मेन कहानी बता देता हूं। एक्सपेंशन इन डिमांड का रीजन होता है फॉल इन प्राइस, यानी कि जैसा आप देखो टेबल में हमारे प्राइस में गिरावट हुई पंद्रह, बारह, दस, पाँच, तो इस वजह से क्वांटिटी बढ़ गई, तो इसे बोलते हैं एक्सपेंशन इन डिमांड। लेकिन कॉन्ट्रैक्शन में क्या होता है, इसका उल्टा। कॉन्ट्रैक्शन में आपको बताया था कि प्राइस बढ़ जाता है, प्राइस देखो पाँच, आठ, दस, पंद्रह हुआ, तो इस वजह से क्वांटिटी कम हो गई।
तो इसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड। लेकिन अब ध्यान से देखना, जब हम इंक्रीज इन डिमांड की बात करते हैं तो इसके बहुत सारे रीजंस होते हैं जो अदर फैक्टर्स की वजह से हैं, लेकिन price of the good change नहीं होता। तो अगर आप इसको शेड्यूल में पहले दिखाऊं तो इसमें प्राइस ऑफ द गुड जो है वो कांस्टेंट है 10, वो नहीं चेंज होता, फिर भी क्वांटिटी डिमांड बढ़ रही है। अब वो क्या रीजन हो सकते हैं, उसके रीजन आप ये लर्न कर लेना। Rise in price of substitute good, substitute good महंगा हो गया। Fall in price of complementary good, rise in income normal good के केस में, fall in income inferior good के केस में, या favourable change in taste. In other कारणों की वजह से डिमांड बढ़ जाती है लेकिन प्राइस नहीं चेंज हो रहा। मजेदार बात यही है कि प्राइस वही का वही। और इसी तरह डिक्रीज इन डिमांड में भी अदर फैक्टर्स की वजह से हमारी प्राइस सेम है लेकिन डिमांड कम हो रही है। तो अगर आप देखोगे तो प्राइस कम है, डिमांड कम हो रही है। तो प्राइस के कांस्टेंट रहने पर अदर फैक्टर्स के चेंज होने से डिमांड जब कम हो तो उसको बोलते हैं डिक्रीज इन डिमांड। तो इसमें चार मेन बातें हैं जिसको क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछ सकता है, एक्सपेंशन, कॉन्ट्रैक्शन, इंक्रीज, डिक्रीज, किसी का भी डिफरेंस पूछ सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, इनके डायग्राम्स आपको बनाने खुद से आने चाहिए। तो जब आप देखोगे इस तरह का डायग्राम तो ये है एक्सपेंशन का, जिसमें एक downward movement along demand curve हो रहा है। इसी को अगर उल्टा कर देंगे तो वो होगा कॉन्ट्रैक्शन का, जिसमें आप देखेंगे कि एक upward movement along demand curve हो रहा है क्योंकि क्वांटिटी कम हो रही है। लेकिन जब हम राइटवर्ड या लेफ्टवर्ड शिफ्ट्स की बात करते हैं तो उस केस में हमारा डिमांड कर्व ही देखो पूरा राइट में शिफ्ट हो गया, इसको बोलते हैं इंक्रीज इन डिमांड। और अगर इसका वाइस वर्सा मैं डिक्रीज की बात करूं तो उसमें हमारा डिमांड कर्व ही लेफ्ट में शिफ्ट हो जाता है, जिसको बोलते हैं डिक्रीज इन डिमांड। तो ये डायग्राम्स आपको खुद से भी बनाने आने चाहिए। तो चारों डायग्राम्स, चारों की एक्सप्लेनेशन, चारों के रीजंस जो आपको क्लास नोट्स में लिखवाए हैं या आपने जो लिखे हैं उनको ज़रूर मेंशन करना। बाकी इसके बाद जो लास्ट टॉपिक है वो बहुत छोटा होता है, उसका नाम तो सिंपल सा है market demand. Market demand basically अलग-अलग इंडिविजुअल्स की डिमांड का एग्रीगेट है। तो जैसे यहाँ पर तीन डिमांड कर, तीन डिमांड करने वाले लोग हैं ए बी सी, इनकी क्वांटिटी को अगर हम जोड़ देंगे तो वो बन जाएगी मार्केट डिमांड। मार्केट डिमांड का कर्व भी डाउनवर्ड स्लोपिंग ही होता है डिमांड कर्व की तरह, और इसका मतलब अगर हम शेड्यूल देख रहे हैं तो वो भी एक इन्वर्स रिलेशन ही शो करता है, और इसको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स भी सेम होते हैं। तो मार्केट डिमांड एक बहुत ही मतलब नॉमिनल टॉपिक है जिसको आप ज़्यादा इंपॉर्टेंस मत देना।
तो ये था बच्चों वो पूरा का पूरा हमारा डिमांड का टॉपिक, हर मतलब कॉन्सेप्ट को कवर करते हुए जो हमें आज रिवाइज करना था। लेकिन इसके क्वेश्चंस आप ज़रूर करना और सारा रिवीजन एक बार खुद से अपने आप नोट से ज़रूर देखना और डायग्राम की प्रैक्टिस अच्छे से करना। तो आई होप आपको आज का ये चैप्टर अच्छे से रिवाइज हो गया हो, सारी चीज़ें याद आ गई हों। बाकी मुलाकात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपनी नॉर्मल अच्छे से पढ़ाई करते रहना और बहुत जल्दी आप क्वेश्चंस भी आपके साथ करेंगे तो उसके लिए भी रेडी रहना। All the best.